आपके चेहरे की skin tight पता किन चीजों की वजह से रहती है और बड़ी देर तक रहती है। हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि हमारे चेहरे की skin tight हो, मर्द हो या औरत हो, और इसमें कोई बुरी बात नहीं अपना ख्याल रखना। जब आपकी फेस की skin tight होती है ना, इसका मतलब आप अपनी एज से पांच से दस साल छोटे लगते हो। नंबर वन वेरी इंपॉर्टेंट, आपने एक अंडा लेना है कच्चा, उसको तोड़ना है, जर्दी निकाल देनी है, सिर्फ वाइटिंग रहनी चाहिए, उसकी जो सफेदी है ना वो बाउल में डाल के अच्छे से उसको जब मिक्स कर लेंगे ना, उसको अपने चेहरे हाथ से पकड़ के अपने चेहरे पूरे चेहरे पे आपने लगा देना है पांच से सात मिनट तक। जब वो चेहरे पे लगा रहेगा ना, आपकी स्किन वो इतना ज्यादा टाइट हो जाएगा कि सात मिनट बाद आपकी मजबूरी बन जाएगी उसको वॉश करना। जैसे ही आप वॉश करेंगे ना, आपको अपने चेहरे पे लाइटनेस, टाइटनेस और आपकी स्किन फ्रेश उसी टाइम पर नजर आना शुरू हो जाएगी। ये इतनी नेचुरल ऑर्गेनिक चीज है, आपकी faceskin को टाइट रखने में बड़ी हेल्प करती है। नंबर टू, एलोवेरा। हर बंदा जानता है एलोवेरा, इसके खाने के अपने फायदे हैं और लगाने के अपने फायदे हैं। इसको अब स्किन टाइटनिंग के लिए लोग यूज करते हैं। इतनी महंगी महंगी क्रीम्स होती हैं एलोवेरा से रिलेटेड, लेकिन अगर आप नेचुरल पत्ता एलोवेरा का लें, उसकी जेल निकालें, उसी टाइम उसको ग्राइंड करके या मिक्स करके उसी टाइम फ्रेश निकाल कर ग्राइंड करके मिक्स करके अपने चेहरे पर लगाएं, इतनी हेल्प करती है आपकी स्किन को टाइट रखने में। सात मिनट आपने अपने चेहरे पे लगा रहने देना, उसके बाद जब आप अपने चेहरे को वॉश करेंगे ना, उसी टाइम आपको फील हो जाएगा टाइटनेस और फ्रेशनेस। इतनी महंगी क्रीमों से और स्क्रब से आपकी जान छूट जाएगी, ये इतनी नेचुरल ऑर्गेनिक चीज है। नंबर थ्री, आपकी skin tight रहती है मॉर्निंग में फ्रेश जूस का यूज करने से। सेवेंटी परसेंट लोग क्या करते हैं, मॉर्निंग में सिर्फ चाय पीते हैं और चले जाते हैं। अगर वही मॉर्निंग में आप ब्रेकफास्ट के साथ फ्रेश जूस का इस्तेमाल करते हैं तो वो आपको देर तक जवान रखती है, आपकी स्किन को टाइट रखती है, ग्लोनेस लेके आती है। नंबर फोर, अपने खानों में बॉइल्ड चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करना। जब आप बॉइल्ड से रिलेटेड चीजें खाते हैं ना, बॉइल्ड सब्जियां होगी, बॉइल्ड चिकन हो गया, बॉइल्ड एग हो गया, ये आपकी तबीयत अच्छी रखता है। जाहिर बात है जब तबीयत अच्छी होगी आपका एक तो वेट भी कंट्रोल में रहेगा, और जब वेट कंट्रोल में रहेगा तो ऑटोमेटिकली आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी। Number five, very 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 important, पूरे दिन में हमें दो लीटर पानी, मतलब कि fourteen to sixteen glass of water की रिक्वायर्ड होती है। लेकिन अमूमन हम सेवेंटी टू एटी परसेंट लोग सिर्फ आठ से नौ ग्लास पानी पीते हैं। हाँ, अगर गर्मियां हो तो हम दस से बारह ग्लास पानी पीते हैं, और अगर सर्दियां हो तो मैक्सिमम कुछ लोग, जो सेवेंटी परसेंट कुछ लोग हैं, वो सिर्फ तीन से चार ग्लास पानी पीते हैं। आपको पता है पानी कम पीने से आपकी स्किन कितनी जल्दी डैमेज होती है, और जो जितनी रिक्वायरमेंट इंसान की बॉडी की, मतलब कि fourteen to sixteen glass of water, दो लीटर पूरे दिन में पानी पीना, चाहे सर्दी है या गर्मी है, ये आपकी सेहत को अच्छा रखती है। अगर सेहत अच्छी रहेगी तो आपकी स्किन ऑटोमेटिकली टाइट होगी और फ्रेश रहेगी। पानी से हर चीज साफ होती है, इसलिए आपकी स्किन भी साफ हो जाएगी। नंबर सिक्स वेरी इंपॉर्टेंट, पूरे दिन में कैफीन का यूज कम करना। हम अमूमन चाय बहुत पीते हैं या कुछ लोग कॉफी पीने के आदी होती है, इसमें कैफीन की मिकदार बहुत ज्यादा होती है। जब आप खाली पेट टेंशन में काम कर रहे हैं, बिजी रह रहे हो, समझते हैं हम खाना नहीं खाएंगे, सिर्फ एक कप चाय पियेंगे, हम खाना नहीं खाएंगे, वेट लॉस करेंगे और सिर्फ ब्लैक कॉफी ले लेंगे, कैफीन ले लेके अपनी स्किन का बेड़ा गर्क कर लेते हैं और जब स्किन का बेड़ा गर्क हो जाता है तो फिर बाद में पता लगता है कि हमने अपने साथ ज्यादती कर ली है, कैफीन की इंटेक कम रखनी चाहिए। Number seven, breakfast, lunch, dinner अपने टाइम पे करना। अमूमन लोग क्या करते हैं, सुबह एक कप चाय पी जाते हैं, दोपहर का खाना बहुत बिजी होते हैं, शाम को करते हैं और रात को जब घर आते हैं लेट रात का खाना खाते हैं। यही चीज आपकी स्किन को डैमेज करती है। हमारे अंदर जो सिस्टम है ना, हमें उसके मुताबिक चलना है, ना कि हम उस सिस्टम को अपने मुताबिक चलें। नंबर एट, चीनी और नमक का यूज अपनी जिंदगी में कम करना। ये दो ऐसी व्हाइट पॉइजन चीजें हैं कि ये आपकी बॉडी को बड़ी तेजी से फुलाती हैं। ऑब्वियसली जब बॉडी तेजी से फूलेगी तो स्किन ऑटोमेटिकली डैमेज होगी। इसको अपनी जिंदगी में कम से कम रखें। नंबर नाइन, अपने खानों में ताजी सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा करें, लेकिन वही सब्जियां जब आप ऑयल में बनाते हैं तो उसकी 90 से 80 परसेंट प्रोटीन तो आप वैसे ही मार देते हैं। अगर उसकी फुल प्रोटीन लेनी है, हंड्रेड परसेंट चाहते हैं कि हमें उसका सब्जियां जो हम खा रहे हैं उसका फायदा हो, तो उसको बॉइल्ड करके खाएं, वो आपकी स्किन को फ्रेश रखती है। Number ten, very important, regular walk करना। रेगुलर वॉक करने से आपकी एक तो ब्लड सर्कुलेशन पूरे जिस्म की अच्छी रहती है और ऑब्वियसली जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छी रहेगी तो आपकी स्किन भी टाइट रहेगी, स्किन भी फ्रेश रहेगी, चेहरे पे रौनक भी रहेगी। नंबर इलेवन, रेगुलर एक्सरसाइज करना। रेगुलर एक्सरसाइज आपके जॉइंट्स को मजबूत रखती है। ऑब्वियसली जब आपके जॉइंट्स मजबूत रहेंगे तो इंसान का जिस्म कायम रहेगा। जब जिस्म कायम रहेगा, मजबूत रहेगा, तो स्किन ऑटोमेटिकली टाइट होगी। जब स्किन टाइट होगी तो उसमें ग्लोनेस आएगी, जब ग्लोनेस आएगी तो आप देर तक जवान लगेंगे। नंबर ट्वेल्व, अगर डाइट कर रहे हैं तो अच्छी डाइट करना जिसमें protein, iron, calcium, mineral, potassium सब पाया जाता है। स्टूपिड डाइट करने से सिर्फ और सिर्फ सबसे पहला नुकसान आपकी स्किन पे होता है। हेयर फॉलिंग स्टार्ट होती है, जॉइंट्स में पेन शुरू होती है, कमर में दर्द शुरू होता है, रंग आपका ढलकना शुरू होता है, आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर थकावट आना शुरू हो जाती है जिसको सुस्ती की अलामत कहते हैं। ज्यादा वॉक करते हैं तो आपके जॉइंट्स में पेन होना शुरू होती है, टांगों में पेन होना शुरू होती है, घुटने दर्द करना शुरू होते हैं। ये सारा नतीजा आपकी स्टूपिड डाइट से। ये सारी चीजें करने से बाकी नुकसान तो बाद में होगा, सबसे पहला नुकसान आपकी स्किन को होता है। इसलिए डाइट हमेशा अच्छी रखें। Number thirteen, very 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 important मेरी बहनों के लिए कि ब्यूटी पार्लर जाकर या घर में अपनी फेशियल कर करके स्किन को रगड़ने से आपकी स्किन जल्दी डैमेज होती है, WRINKLES जल्दी पड़ते हैं। ऑब्वियसली जब आपके चेहरे पर WRINKLES जल्दी पड़ेंगे तो आप अपनी ऐसे मौजूदा ऐसे बड़े लगेंगे, बूढ़े लगेंगे। स्किन को नाजुक तरीके से, नेचुरल तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से, जो पहले दो पॉइंट मैंने बताए हैं, अंडे की सफेदी और एलो, एलोवेरा के जेल से टाइट करें, ग्लो करें। Number fourteen, very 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 important, रात को टाइम से सोना और सुबह टाइम से उठना। जब आप रात को लेट सोते हैं ना तो आपके आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आते हैं, आपकी स्किन डैमेज होती है, हेयर फॉलिंग होती है, स्ट्रेस में इजाफा होता है। और जब सुबह लेट उठते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको इतनी जल्दी लगी होती है तो टेंशन में मजीद इजाफा हो जाता है। जब आप रात को टाइम से सोएंगे और तो सुबह टाइम से उठेंगे तो ऑटोमेटिकली ब्रेकफास्ट करने का दिल भी करेगा और ब्रेकफास्ट करेंगे तो आपकी तबीयत अच्छी रहेगी और जब तबीयत अच्छी रहेगी तो आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी, जब स्किन अच्छी रहेगी तो वो टाइट भी होगी। पॉइंट्स और भी बहुत ज्यादा हैं, लेकिन ये वो सारे बेसिक पॉइंट है जो अमूमन हम अपनी जिंदगी में नाइंटी परसेंट कर रहे होते हैं और यही गलतियां कर रहे होते हैं जिसकी वजह से हमें बाद में पता लगता है कि हमारी स्किन डैमेज हो गई है या हम डैमेज हो गए हैं। जिंदगी तो आप वैसे भी गुजार ही रहे हैं ना, अगर अच्छे तरीके से गुजारेंगे, इन पॉइंट्स पे अमल करके गुजारेंगे तो क्या फर्क पड़ जाएगा। इन दी एंड फायदा किसको होगा?
आप ही को होगा ना। कोई आपके साथ वाले घर से आके निकल के आपको ये नहीं बोलेगा कि जी आप अपनी स्किन का आप अपना ख्याल रखें। कोई आपकी फैमिली से आके आपको ये नहीं बोलेगा कि जी आप अपना रोजाना ख्याल रखें। कोई आपको घर में से भी नहीं बोलेगा कि जी आप अपना रोजाना ख्याल रखें। आपको अपना ख्याल खुद रखना है। मज़ीद अच्छी और हेल्थ इन्फॉर्मेशन लेके आता रहूंगा जिसमें आपका और मेरा दोनों का फायदा है। मैं वकास और आप देख रहे हैं fitness for everyone. अब तक इतना हाफिज़।